Hello everyone, welcome to PHARMAROCKS YouTube channel. PHARMAROCKS के यूट्यूब एजुकेशनल चैनल में आपका स्वागत है। आज के VIDEO LECTURE में हम डिटेल में स्टडी करेंगे किटोरॉलेक टैबलेट्स के बारे में। तो हम सीखेंगे ये मेडिसिन के बेसिक USE के बारे में, साथ ही जानेंगे उसका DOSE क्या होता है, सीखेंगे उसके SIDE EFFECTS, WARNING and contraindication ये लेक्चर के अंदर डिटेल में। तो शुरू करते हैं आज का लेक्चर और सीखते हैं किटोरॉलेक के बारे में। तो expert lecture by Amar sir, assistant professor and founder of PHARMAROCKS. Thank you for being PHARMAROCKS family. Updated रहिए फार्मा नॉलेज के साथ, सीखिए disease and medicine related course को डिटेल में PHARMAROCKS के ऐप ऊपर। सीखिए दवाइयों के बेसिक USE के बारे में, dose, side effect, warning and contraindication से एक साल तक अफोर्डेबल प्राइस में PHARMAROCKS के ऐप ऊपर, वो भी सरल भाषा में। तो डाउनलोड करें आप PHARMAROCKS, Android user Android app download करें, iPhone यूजर ऐप स्टोर से, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स के अंदर मिल जाएगी। तो आप समझते हैं किटोरॉलेक टैबलेट्स के बारे में। तो ये ऐसे क्लास का मेडिकेशन है कि जिसको हम non steroidal anti inflammatory drugs कहते हैं, और ये मेडिकेशंस के पास ऐसी प्रॉपर्टी है कि जो, अ, सूजन भी कम करती है और एनाल्जेसिक प्रॉपर्टी होने के कारण ये मेडिसिन पेन भी कम करती है, जिसके कारण जो अलग-अलग ऐसी बीमारियां कि जिसके अंदर पेन और सूजन है, जैसे कि ऑस्टियोआर्थराइटिस है, रूमेटॉइड आर्थराइटिस की जिसको हम गठिया रोग कहते हैं, वात रोग भी कहते हैं, और साथों साथ जो एंकाइलोजिंग और स्पॉन्डिलाइटिस की जो कंडीशन है उसको भी ठीक करती है ये किटोरॉलेक टैबलेट। तो सिंपली हम उसका काम देखें तो किस तरह से ये मेडिकेशन अपना काम करती है, वर्किंग करती है। तो ये क्या करते हैं कि जो प्रोस्टाग्लैंडिन्स का जो सिंथेसिस होता है हमारी बॉडी के अंदर, तो उसकी इफेक्ट को इनहिबिट करके अपना काम करती है। और हमें जो पता है कि प्रोस्टाग्लैंडिन ऐसे केमिकल है कि जब वो रिलीज़ होते हैं तो वो रिस्पॉन्सिबल बनते हैं सूजन के लिए, पेन के लिए। तो जब ये प्रोस्टाग्लैंडिन हमारे बॉडी में से जैसे जैसे कम होता जाता है, उसकी इफेक्ट को कम होती है, तो ऑटोमेटिकली जो सूजन वगैरह है, पेन वगैरह है, वो कम होते जाते हैं और उसका इलाज हो जाता है। तो सबसे पहले समझते हैं वर्किंग एंड मैकेनिज्म किटोरॉलेक की। तो यहाँ पे आप देखो कि जो अराचिडोनिक एसिड होता है उसमें से आगे जाके प्रोस्टाग्लैंडिन्स बनता है, कि उसके लिए कॉक्स वन एंजाइम समझो कि, अ, इन्वॉल्व होता है तो भी प्रोस्टाग्लैंडिन बनेगा, और कॉक्स टू इन्वॉल्व होगा तो भी प्रोस्टाग्लैंडिन्स का सिंथेसिस होता है। मतलब कि साइक्लोऑक्सीजनेस जो एंजाइम्स होते हैं वो एंजाइम्स के इन्वॉल्वमेंट से अराचिडोनिक एसिड आगे जाके कन्वर्ट होता है प्रोस्टाग्लैंडिन के अंदर, और ये प्रोस्टाग्लैंडिन्स जो है वो रिस्पॉन्सिबल बनते हैं, अ, पेन के लिए, इन्फ्लेमेशन मतलब कि सूजन के लिए, फीवर वगैरह के लिए, और हीमोस्टेसिस भी वो करवाते हैं। तो ये कुछ इफेक्ट प्रोड्यूस होती है कि जब प्रोस्टाग्लैंडिन्स का सिंथेसिस हो जाता है तो हमारी जो मेडिकेशन है KETOROLAC वो क्या करती है, ये कॉक्स जो एंजाइम है उसकी इफेक्ट को इनहिबिट कर देती है, उनको ब्लॉक कर देती है, जिसके कारण आगे जाके जो है वो प्रोस्टाग्लैंडिन का सिंथेसिस नहीं हो पाता।
तो यहाँ पे आप पाथवे समझिए कि ये जो कॉक्स एंजाइम है उसकी एक्टिविटी को हमारी ये जो मेडिसिन है किटोरॉलैक ये इनहिबिट कर देती है। अब कॉक्स नहीं होगा तो आगे जाके ये प्रोस्टाग्लैंडिन्स नहीं बनेंगे और प्रोस्टाग्लैंडिन का सिंथेसिस कम हो जाएगा और उसकी इफेक्ट कम हो जाएगी, तो आपको पेन धीरे धीरे कम होगा और इन्फ्लेमेशन कम हो जाएगी और फीवर वगैरह हो तो भी वो कम हो जाता है। तो इस तरह से ये किटोरॉलैक मेडिकेशन काम करते हैं। अब समझ लेते हैं उसके DOSE के बारे में। तो उसका जो DOSE है 10 से लेकर 20 एम जी जितना आप ले सकते हैं ओरली हर 6 घंटे पे। अच्छे से समझ ले कि 24 आवर्स का हम पूरा दिन कैलकुलेट करते हैं तो उसमें आप हर 6 घंटे पे 10 मिलीग्राम मिनिमम ले सकते हैं। That means कि आप जो है वो इस तरह से कि 1 1 1 और 1, सुबह, दोपहर, शाम और रात, इस तरह से 4 टाइम पे ये टैबलेट जो वो ले सकते हैं कि एक टैबलेट की स्ट्रेंथ है 10 मिलीग्राम, दूसरा टैबलेट 10 मिलीग्राम का 6 घंटे के बाद, तीसरा टैबलेट दस घंटे के छः घंटे के बाद और चौथा टैबलेट आप जो है वो 6 घंटे के बाद लीजिए। तो इस तरह से आप दिन में मैक्सिमम 4 ये टैबलेट ले सकते हैं कि अगर आप ये वाला DOSE फॉलो करते हैं 10 एम जी वाला, अगर 20 मिलीग्राम के तौर पे आप लेते हैं हर 6 घंटे पे तो आप जो है वो 2 टैबलेट ले सकते हैं एक ही टाइम पे, but maximum 90 M G per day से ज़्यादा आपका DOSE जो है वो नहीं होना चाहिए। तो ये खास ध्यान रखनी है किटोरॉलैक टैबलेट्स के बारे में। आगे समझते हैं उसके इंडिकेशंस, मतलब कि कहाँ पे और कौन से अलग अलग बीमारियों में किटोरॉलैक मेडिसिन USE कर सकते। तो जब पेन होता है बॉडी के अंदर और सूजन होती है तो पेन कम करने के लिए और सूजन कम करने के लिए ये मेडिकेशन खासकर USE करते हैं। जैसे कि ऐसी कंडीशन की जिसके अंदर आपको दांत में दर्द हो रहा है, फिर बॉडी पेन हो रही है कि जिसके अंदर फीवर भी है, मसल्स भी पेन कर रहे हैं, कि यहाँ पे आप देखो कि बॉडी एचिस जो हम कहते हैं, जैसे हेडेक होता है ऐसे ही बॉडी के अंदर आपको दर्द होता है, पेन वगैरह होता है, तो ऐसी कंडीशन में भी किटोरॉलैक के टैबलेट USE किए जाते हैं। फिर बोन फ्रैक्चर हो जाना, कि हमारी जो हड्डियों में फ्रैक्चर होना और उसके कारण आपको दर्द हो रहा है, वहाँ पे सूजन हो गई है, मसल्स क्रैम्प्स हुए हैं और वहाँ पे आपको सूजन है, दर्द है, जॉइंट में आपको दर्द हो रहा है, तो भी वो पेन और सूजन को कम करने के लिए किटोरॉलैक के टैबलेट USE कर सकते हैं। साथों साथ जो गठिया रोग होता है कि चाहे ऑस्टियोआर्थराइटिस है या फिर रूमेटॉइड आर्थराइटिस या फिर एंकाइलोजिंग स्पॉन्डिलाइटिस है, तो उसमें सूजन कम करने के लिए और दर्द दोनों को कम करने के लिए किटोरॉलैक के टैबलेट्स प्रिस्क्राइब किए जाते हैं। अब समझ लेते हैं ये मेडिकेशन के SIDE EFFECTS के बारे में। तो जब आप ये मेडिकेशन USE करते हैं तो उसके कारण आपको वॉमिटिंग हो सकती है, उल्टी हो सकती है जिसको हम कहते हैं, फिर स्टमक पेन मतलब कि पेट में आपको दर्द होता है, ऐसा आप फील करते हैं कि अगर आप काफ़ी हाई DOSE में आप USE कर लेते तो जैसे मैंने बताया कि आप मिनिमम दस मिलीग्राम के स्ट्रेंथ में ही उसको USE करें और ज़्यादा से ज़्यादा दिन में तीन टैबलेट लें या फिर चार टैबलेट USE करें। हायर DOSE में USE करने से क्या होगा कि आपके SIDE EFFECTS और ज़्यादा ख़राब हो सकते हैं। फिर एपिगैस्ट्रिक पेन आपको हो सकता है कि जो स्टमक पेन जैसे ही है, नोजिया मतलब कि जी घबरा सकता है, इनडाइजेशन मतलब कि पेट में जो है वो प्रॉपर डाइजेशन ना हुआ हो, एज वेल एज आपको पेट में जलन जैसा फील हो सकता है, ऐसे कुछ कॉम्प्लिकेशंस प्रोड्यूस होते हैं। डायरिया मतलब कि कुछ लोगों को दस्त हो जाते हैं ये मेडिकेशन लेने के बाद। हार्ट बर्न मतलब कि सीने में जलन होती है कि जैसे एसिडिटी होती है और उसके बाद जैसे आप स्टमक डिस्कम्फर्ट जैसे कंडीशन फील करते हैं, इनडाइजेशन फील करते हैं कि जिसको अपाचन जैसी कंडीशन हम कहते हैं, सीने में जलन होना, एसिडिटी जैसा फील करना, ये सब साइड इफेक्ट किटोरॉलेक से हो सकते हैं। और कई बार लॉस ऑफ एपेटाइट मतलब कि भूख कम हो जाना। तो यहाँ पे आप देखो कि KETOROLAC टैबलेट को कई बार जो एंटासिड्स मेडिकेशंस उसके साथ दी जाती है कि अगर आप किटोरॉलेक के टैबलेट लेते हैं तो साथ में आप एंटासिड वगैरह ले सकते हैं, या फिर वॉमिटिंग जैसा फील हो तो आप उसके साथ एंटीमेटिक्स भी ले सकते हैं जैसे वॉमिटिंग कम करने वाली मेडिसिन होती है। तो इससे भी ये कुछ SIDE EFFECTS को हम कम कर सकते हैं। आगे समझे उसके कॉन्ट्राइंडिकेशंस के कौन से कंडीशन में ये टैबलेट को USE ना करें। तो अगर आपको हार्ट डिसीज है कि आपका हार्ट रिलेटेड भी ना बीमारी है, आ, दिल के दौरे पड़ते हैं या फिर आपका दिल कमज़ोर है, तो ऐसे लोग कभी भी ये मेडिकेशन को USE ना करें कि जिसको आइकेमिक हार्ट डिसीज़ कहा जाता है और शॉर्ट में उसको I H D भी हम कहते हैं। या फिर आप ऐसे पेशेंट है कि कंजेस्टिव हार्ट फेलियर के पेशेंट है, सी एच एफ जो कहते हैं, एम आई के पेशेंट है, मायोकार्डियल इन्फ्रेक्शंस के मतलब कि हार्ट अटैक वगैरह के पेशेंट है, मतलब कि हार्ट रिलेटेड कोई भी बीमारी है तो किटोरॉलेक के टैबलेट आप USE ना करें। फिर आर्टेरियल डिसीजेज वगैरह है कि आपके आर्टरीज से जुड़ी बीमारी है कि आर्टरीज के अंदर फैट जमा हुआ है या फिर वहाँ पे कोलेस्ट्रॉल जमा हुआ है, तो भी ये मेडिकेशन को USE नहीं करनी चाहिए। तीसरा सेरेब्रोवास्कुलर डिसीज़ वगैरह है तो भी आप ये मेडिकेशन USE ना करें। आपको पेप्टिक अल्सर है और ये अभी तक अनट्रीटेड है कि उसकी इलाज अभी तक नहीं हुआ, या फिर आपको कोई मेडिकल हिस्ट्री रही थी कि आपने नसेड्स मेडिकेशन लिए और उनके कारण आपको गैस्ट्रिक अल्सर या फिर डिओडिनल अल्सर जिसके जैसे पेप्टिक अल्सर आपको हो गए थे, तो ये मेडिकेशन को आप USE ना करें। फिर आपको आईबीडी का प्रॉब्लम है, इन्फ्लेमेटरी बाउल डिसीज़ आपको हो जाती है, तो वो भी ये मेडिकेशन को USE ना करें। फिर जिन लोगों की किडनीज अच्छे से काम नहीं कर रही, उनका लीवर अच्छे से काम नहीं कर रहा कि जिसको हेपेटिक फेलियर या फिर रीनल फेलियर जो हम कहते हैं, वो लोग भी USE ना करें। फिर बच्चों में ये मेडिकेशन को ख़ास जो है वो अवॉइड करनी चाहिए कि बच्चों को आप ऐसा हो तो सिंपली पैरासीटामोल वगैरह ही USE करें उनके लिए, अगर उनको पेन या दर्द है तो उनके लिए KETOROLAC वगैरह USE करने की ज़रूरत नहीं है।
और प्रेगनेंसी में भी सेम एडवाइस रहेगी कि प्रेगनेंसी में भी आप अगर पेन वगैरह है, फीवर वगैरह है तो उस वक्त पैरासीटामोल के टैबलेट्स ले सकते हैं कि वो सबसे जो है वो सेफ रहते हैं। बट नसिड्स के अंदर किटोरॉलेक के जो टैबलेट्स है वो आप ये सभी मेडिकल कंडीशंस के अंदर अवॉइड करें because safe alternative options आपके पास अवेलेबल हैं, तो रिस्क लेने की कोई ज़रूरत नहीं है। तो ऐसे ही सीखे दवाइयों के बेसिक USE के बारे में, उनके dose, side effect, warning and contraindication, सरल भाषा में एक साल तक अफोर्डेबल प्राइस में PHARMAROCKS के ऊपर सीखे दवाइयों के बेसिक USE के बारे में, उनके DOSE क्या रहते हैं, उनके SIDE EFFECTS क्या रहेगी, WARNING क्या रहती है, कॉन्ट्राइंडिकेशंस क्या रहते हैं, और एक्सेस करिए उनके PDF, PPTs file affordable price में PHARMAROCKS के ऐप ऊपर। Android user Android app download करें, iPhone यूज़र ऐप स्टोर से लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी, या फिर 9016312020 नंबर पे आप हमें व्हाट्सएप कर सकते हैं। तो लिंक डिस्क्रिप्शन में दे दी है हमने, तो डाउनलोड करिए आप PHARMAROCKS. Android user Android app download करें, iPhone यूज़र ऐप स्टोर से। कॉन्टैक्ट नंबर है 9016312020। Good luck and all the best.